सभी इष्टप्राण दादा एवं माताओं को मेरा जय गुरु। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह की जानकारी आपको मिलते रहे। चलिए जानते हैं आज का विषय। जादू सम्राट PC Sarkar का दीक्षा ग्रहण और वाल्मीकि दर्शन कैसे हुआ। परम पूज्यपाद श्री श्री दादा कह रहे थे, सबसे अच्छा मिराकल चमत्कार है लव मिराकल। परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर जी के पास हर तरह के लोग आते थे, चाहे कोई चोर हो, कोई मद्यपी, हर तरह के लोग। श्री श्री ठाकुर जी किसी को अनादर नहीं करते थे और उनको बढ़ावा भी नहीं देते थे, उनको सुधार करते थे, उनमें सुधारना लाते थे। ये था ठाकुर जी का लव मिराकल, यानी प्रेम भरा जादू का चमत्कार। सन उन्नीस सौ सैंतीस, 1937 में जादू सम्राट PC Sarkar परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर जी के सदीक्षा प्राप्त हुए थे। श्री श्री ठाकुर जी उनको भूतेर राजा यानी भूत का राजा कहते थे। satsang में लाखों लोग को देखकर जादूगर PC Sarkar आश्चर्य हो जाते थे। एक बार ठाकुर जी के पास जाकर बोले, आप अपनी बानी में बोले थे, अर्थ मान यश इत्यादि पाने के आशा में मुझे ठाकुर बनाकर भक्त मत बनो, ठगे जाओगे। इस आशा में तो लोग चमत्कार के पीछे भागता है, फिर भी इतने लोग कैसे आपके पास आ रहे हैं? यह प्रश्न लेकर सरकारदा ठाकुर जी के पास पहुंचे। श्री श्री ठाकुर जी बोले, मुझे नहीं पता। आनंद बाजार का रसोईया यज्ञेश्वर सामंत राय से पूछिए। सरकारदा ठाकुर जी के निर्देश पर योगेश्वर दा को जाकर पूछे। वो उस समय आनंद बाजार में प्रसाद दे रहे थे। दोनों हाथ में बाल्टी पकड़े हुए थे। जैसे ही PC Sarkar दा उनको ठाकुर जी का यह चमत्कार क्या है यह सवाल पूछे, योगेश्वर दा दोनों बाल्टी को धड़ से जमीन पर रखकर अपने छाती में जोर जोर से थप्पड़ मारकर बोले, मुझे ठाकुर जी का चमत्कार के बारे में नहीं पता, लेकिन मैं उनका सबसे बड़ा चमत्कार हूं।
सरकारदा उन दादा से पूछे, वो कैसे? योगेश्वर दा बोले, ये जो मेरा दोनों हाथ देख रहे हैं, ये दोनों हाथ बहुत कुकर्म किया है दादा, कितने इंसान को मार दिया है, किसी को मारने के लिए ये हाथ कांपता नहीं था, सिर्फ ठाकुर जी प्रेम का जादू से आज इसी हाथ में लोगों का भूख मिटा रहा हूं। क्या ये कम बड़ा चमत्कार है? PC Sarkar साहब यह बात सुनकर स्तब्ध रह गए। उनके पास और कोई सवाल नहीं था। योगेश्वर दा का एक प्रतापी डाकू थे। योगेश्वर दा उस समय बहुत बड़े डाकू थे। एक बार उनके गांव में गुरु भाई लोग satsang करने का योजना किए थे। सभी को योगेश्वर दा के घर के आंगन बहुत पसंद आया। सभी लोग वहां पर satsang करने के लिए जगह निर्धारित किए। घर के मालिक के पास गए तो उनके माँ बोली, मेरा बेटा तो अभी नहीं है, जब तक वो नहीं बोलेगा आप लोग यहाँ satsang नहीं कर सकते हो। गुरु भाई लोग किसी भी तरह उनके माँ को समझाकर राजी कर दिए। satsang चल रहा था। योगेश्वर सामंतदा उस समय पहुंच गए। उसके घर के सामने satsang हो रहा है देखकर गुस्से में लाल हो गए। आखिर satsang को बीच में ध्वनि देकर रोकना पड़ा। ये है वही योगेश्वर सामंत राय। घटनाक्रम में वो श्री श्री ठाकुर जी के सदीक्षा ग्रहण करके एकनिष्ठ सेवक बन गए थे। उसका कुप्रवृत्ति सुप्रवृत्ति में बदल गया था। जैसे कि दस्यु रत्नाकर से वाल्मीकि, गुरु कृपा ही केवलम। ये सब सुनकर PC Sarkar, जो जादू सम्राट के नाम से जाने जाते हैं, वो एकदम दंग रह गए, अचंभित हो गए। उनको उनके सवाल का जवाब मिल गया था जो उन्होंने ठाकुर जी से पूछे थे। ये है करुणामय परम प्रेममय श्री श्री ठाकुर Anukulchandra जी की अपार दया, अपार और असीम दया का भंडार श्री श्री ठाकुर जी। आज लाखों लोग उनके चरणों में सदीक्षा ग्रहण करके उन्होंने दिखाए हुए राह पर चलकर अपने जीवन को सफल बना रहे हैं। आप लोग स्वस्थ रहे, सुस्थ रहे। वंदे पुरुषोत्तमम। जय गुरु।